नमस्कार जो हमारा टोपिक है कलास 9 चैप्टर 7 अक्सरसाइज 7.3 और क्वेस्टन 4 है और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो क्वेस्टन 4 देखिए क्या है बी एंड सी एफर टू इक्वल अल्टिचूड बी और सी एफ टू इक्वल अल्टिचूड दे रखे हैं ट्रेंगल एबी सी के ठीक है यूजिंग आर एच एस रूल यानि की देखो आर एच एस का मतलब क्या है राइट एंगल हाइपोटेन साइड प्रूद देखिए एबी सीज आइसो सेल्स तो कैसे करते हैं देखो हमारे पास में क्या है गिवन है ट्रेंगल एबी सी जैसे फिगर बना लिया हमने मान के चलिए हमारी एबी सी ट्रेंगल है ठीक है तो इस पर क्या है ए The बी और ौर B, E और C, F, 2 क्या है, Altitude, यानि कि देखो ये, ये इस पर होगा, Altitude, ठीक है, इसका नाम दे दिया, E, और एक क्या है, C, F, ठीक है, इसको नाम दे दिया, F, और क्या दे रखे हैं, Equal दे रखे हैं, तो given में क्या है, B, E, A, B, C, TRIANGLE है, ठीक है, A, B, C, Z, TRIANGLE, और क्या दे रखे हैं, Altitude, दे रखे हैं, आपको, Altitude, B, E, और C, F, क्या दे रखे हैं, Equal दे रखे हैं, ठीक है, अब आपने ISO CELLS सिध करना है, देखो, ISO CELLS SO करना है, तो आप किस तरीक के से देखो, Two Pro में क्या देखोगे, Two Pro, ISO CELLS याने की जैसे देखो, हम क्या दिखाएंगे, A, B, E, C, दिखाएंगे, A, B, E, C, अब इसने एक बात बोले, कि आप हैंना, Right Hypotence Rule यूज़ गरोगे, Right, Right Angle, Hypotence, और एक साइड, ठीक है, तो Proof में क्या दोगे, देखो, Proof, आप जिसी Right Angle है, देखो, यहां पे है तो Hypotence, इस तरीक के से, यह यह ट्रैंगल है, तो Hypotence, तरीक के से, मतलब आपने Hypotence यूज़ करना है, ठीक है, और आपने Right Angle यूज़ करने हैं, मानगे चली क्या कहना है, इसका मतलब है, Right Angle यू यूज़ करता हूँ, ऐसा Question पिछे भी कर चुके हैं, जब Side Angle साइड से हो जाता है, बट इसने बोला कि Right Angle Hypotence यूज़ करना है, ठीक है, तो हम क्या लेते हैं, देखो, एक लेते हैं, ट्रैंगल बी, इसी ले लेते हैं, ठीक है, और एक हम ट्रैंगल ले लेते हैं, बी, इ एफ, और मैं क्या कर लेता हूँ, देखो, ये ट्रैंगल होगी मेरी ये वाली, और ये ट्रैंगल होगी मेरी ये वाली, मैं जब इनको कुंगरेंट सीद कर दूँगा, तो देखो, इस ट्रैंगल में एंगल B, और इस ट्रैंगल में एंगल C, अगर जब बराबर होगे, तो देखो नो इन ट्रियंगल बेच और ट्रियंगल बेच और बेच तो देखिए अंगल बेच अंगल बेच Angle BFC Is equal to angle BEC Because of E is 90 degree Second one क्या है BE Is equal to BE is equal to CF क्या दे रखे है ये भी given दे रखे है Equal Altitude ठीक है अब आप देखिए इस ट्रेंगल की बात है देखो इस ट्रेंगल में आते हैं BC common आ रहा है जब इस ट्रेंगल में आते हैं तब भी क्या है BC common है तो आपने क्या लिख दिया BC is equal to CB BC is equal to CB यहां क्या लिख देंगे Common Common एक आपका क्या हो गया देखो एंगल राइट एंगल हो गया एक आपका क्या हो गया Ipotence और एक साइड This implies ट्रेंगल BEC ट्रेंगल BEC congruent to triangle BCF यहनि कि BEC congruent to BFC अगर यह ट्रेंगल congruent होगी तो देखो यह इस ट्रेंगल में कॉंट साइगल B और इस ट्रेंगल में कॉंट साइगल C तो B और C भी क्या होंगे बराबर होंगे Then क्या बोलेंगे देखो अगर triangle congruent होगी Therefore क्या बोलेंगे Therefore Angle B is equal to Angle C यहां क्या लिख देंगे Bicepicity Bicepicity अगर angle B और C बराबर होगी ना तो इसका मतलब क्या होगा देखो इसका मतलब AB और AC भी क्या होगे This implies AB equal to AC क्या लिख देंगे Opposite side Opposite sides To equal angle Equal Angle Interangle ठीक है? Opposite side To equal angle In an interangle और Hence proved A यह हमने क्या करना था प्रोव करना था Therefore ट्रेंगल ABC is isocells Is isocells ठीक है? Hence proved जो next sum है Next sum देखिए Next sum Question Fifth Question fifth क्या है? ABC is an isocells triangle ABC is an isocells triangle With AB is equal to AC Draw AP perpendicular to BC To show that B angle B is equal to angle C देखो यहां पे हम क्यालिंगे एक हमारे पास में ABC isocells triangle है देखो हमने ले लिया ABC isocells triangle यह होगी हमारी ABC isocells triangle ABC ABC अब इसकी उप्रहना AP perpendicular to BC AP perpendicular to BC यह होगी आजी perpendicular मतलब यह भी 90 का है और यह भी क्या है? 90 का है अब आपने क्या सीद करना है angle B is equal to angle C देखो यह साइड यह और यह साइड पहले बराबर दे रखिए तो हम कह सकते सीदा भी कि यह और यह भी क्या होगे? angle बराबर होगे बट अमने ब्रू करना तो देखो आप प्रूप में क्या लिखे? स्टार्टी में given लिखते है given में क्या लिखोगे? ABC is a isocells triangle ठीक है? is an isocells triangle isocells triangle isocells triangle है तो this implies that is क्या दे रख़ा है? ABC दे रख़ा है AB is equal to AC हम सिधा भी कह सकते हैं कि AB or AC बराबर तो angle बराबर होगे ठीक है? क्योंकि angle opposite to equal side बट आम नहीं प्रूप करना तो प्रूप करेंगे देखो इसको right hypotence side से ही प्रूप करेंगे अब आपने प्रूप क्या करना है? to prove to prove में क्या लिखोगे? to prove angle B is equal to angle C angle B और C को क्या सिध करना है? equal सिध करना है तो देखो prove क्या लिखोगे? interangle interangle ABP ABP and triangle APC APC देखो interangle ABP and APC triangle APC देखो starting में क्या लिखोगे? AB is equal to AC AB is equal to AC यहां क्या लिखोगे? given अब आप क्या लिखोगे? AP is equal to AP AP is equal to AP AP is triangle में भी आता है, इसमें भी तो क्या होगया? common होगया यहां लिख देंगे common ठीक है? AP is equal to क्या होगया? AP होगया अब एक बात यह देखिए angle A angle AP एंगल देखो angle AP मतलब देखो यह एंगल इस एंगल के बराबर होगा angle AP is 90 degree इस 90 degree तो यह क्या है? hypotent सामने बाद यह angle होगया, एक side होगी, ठीक है, बिचवाई तो this implies triangle ABP congruent to triangle APC triangle ABP किसके congruent होगी APC के अगर triangle A congruent होगी तो this implies angle B is equal to angle C क्योंकि equal opposite angle क्या लिख देंगे opposite angle to equal sides यही हमने क्या था प्रूव करना था अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक केजिए कोमेंट केजिए धन्यवाद